इस वीडियो में आज आपको बताएंगे कि S-Secure अप्लिकेशन कैसे डाउनलोड कर सकते हैं? जी हाँ बिल्कुल साइज सुना आपने S-Secure मैं आपको बताएंगे कि S-Secure अप्लिकेशन के help step Samsung के अप्लिकेशन के कोई भी अप्लिकेशन को आप बिदाउट किसी third party अप्लिकेशन के उसमें lock लगा सकते हैं? वो भी S-Secure अप्लिकेशन Samsung का official हैं? सो S-Secure अप्लिकेशन को कैसे डाउनलोड करना है? इस वीडियो को देखने के बाद आपका पूरा डाउट किलियर हो जाएगा सो हेलो गाइज मेरा नाम है राजन आप देख रहे हैं राजन मोनीटर चाइनल को तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से फिलेज रिक्वेस्ट है चाइनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए क्योंकि मैं आप लोगों के लिए रोज इसी तरह के important topics से related वीडियोज लाते रहता हूँ आपको मैं बताएब की S-Secure एप डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको सबसे पहलें अपने फोन में Galaxy A Store को ओपेन करना होगा तो आएए हम Galaxy A Store को ओपेन करते हैं और आपको अपने phone में open कर लेना है open करता ही कुछ इस तरह का interface मिल जाएगा और research bar में लिखेना है as secure as secure लिखता ही कुछ इस तरह का interface मिल जाएगा जैसा कि आप यहाँ देख सकते है as secure का logo कुछ इस तरह का मिल जाएगा rating की बात की जाएगा तो 3.5 auto 5 देखने को मिलेगा जैसा कि आप यहाँ देख सकते है as secure application को हम download कर लिए है open करता ही कुछ इस तरह का interface मिल जाएगा और setting पे click करना होगा setting पे click करने के बाद यहाँ पे lock and mask app पे click करना होगा lock and mask app पे click करने के बाद आपको यहाँ पे एक pin draw कर लेना है तो यहाँ पे हम pin draw कर लिये हैं और app locked app पे click करना है तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं face lock लगा है यह fingerprint भी लगा सकते हैं तो यहाँ से bike हो जाते हैं bike होने के बाद simply इस lock app पे click करना होगा इस लोग एप पे क्लिक करने के बाद इस एड पे क्लिक करना होगा एड पे क्लिक करने के बाद आपके फून के बहुत सरा अप्लिकेशन देखने को मिल जाएगा तो सिंपल यहाँ पर इस इंस्टाग्राम पे क्लिक कर देते हैं और इस डन पे क्लिक करना है इस डन पे क्लिक क करते ही आप यहां देख सकते हैं इस्टाग्राम में बहुती जुय में हम लोग लगा दिया हैं